नमस्कार, Himachal Abhi Abhi .com से मैं दिव्या, पेश हैं आज के मुख्य समाचार। हिमाचल में कोरोना का टीका लगाने के बाद बिगड़ी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की तबीयत, आईजीएमसी में गई जान। सीएम जयराम ठाकुर बोले, अब चाहे कोरोना आए या जाए, वे नहीं रुकने वाले। मुकेश का तंज, हिमाचल की जयराम सरकार दिशाहीन, अकुशल ड्राइवर के हाथों में है प्रदेश का स्टीयरिंग। कौल सिंह ठाकुर का आरोप, मंडी बीजेपी के विधायकों के साथ भेदभाव कर रही प्रदेश सरकार। ऊना में कृषि मंत्री वीरेंद्र कंवर ने कामगारों को बांट दी टूटी फूटी साइकिलें। सिरमौर में खड्ड में गिरी कार, सहायता न मिलने पर बीजेपी कार्यकर्ता ने तोड़ा दम। हिमाचल में कल से एक पश्चिमी विक्षोभ होगा सक्रिय, बारिश और बर्फबारी लाएगा साथ। अब समाचार विस्तार से।
आपके स्वास्थ्य का प्रहरी श्री बालाजी हॉस्पिटल, कांगड़ा, हिमाचल।
हिमाचल में कोरोना वैक्सीन लगाने के बाद आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की तबीयत बिगड़ी और आईजीएमसी में आज उसकी मौत हो गई। 29 जनवरी को कोरोना वैक्सीन लगवाने के बाद आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की तबीयत बिगड़ गई थी, जिसके बाद उसे पहले टांडा मेडिकल कॉलेज और फिर आईजीएमसी शिमला रेफर किया गया था, जहां आज उसकी मौत हो गई। हालांकि महिला की मौत का कारण स्पष्ट नहीं हुआ है। मौत का असली कारण पोस्टमार्टम के बाद सामने आएगा। उधर प्रदेश में कोरोना का रिकवरी रेट 98% से करीब पहुंच गया है, अभी 97.91% है। प्रदेश में अभी 222 एक्टिव केस बचे हैं। ऊना को छोड़कर बाकी 10 जिलों में 50 से कम एक्टिव केस हैं। लाहौल स्पीति में कोई भी सक्रिय मामला नहीं है। प्रदेश में आज कोरोना के 7 मामले सामने आए हैं, वहीं 36 लोग ठीक हुए हैं। सीएम जयराम ठाकुर का कहना है कि अब चाहे कोरोना आए या जाए, वह नहीं रुकने वाले और कोरोना के कारण प्रदेश के विकास में किसी प्रकार की बाधा उत्पन्न नहीं होने दी जाएगी। ये बात सीएम जयराम ठाकुर ने सराज विधानसभा क्षेत्र के तहत आने वाले बाली चौकी में रेशम कीट पालन पर आयोजित कार्यशाला एवं संवाद कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कही। सीएम जयराम ठाकुर ने कहा कि कोरोना जैसी वैश्विक महामारी ने पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया है। हालांकि इसका कुछ असर प्रदेश के विकास पर भी पड़ा, लेकिन प्रदेश सरकार ने विकास कार्यों में कोई कमी नहीं आने दी। कोरोना काल में वर्चुअल माध्यम से 3,500 करोड़ की विकास योजनाओं के उद्घाटन और शिलान्यास किए गए। नेता प्रतिपक्ष मुकेश अग्निहोत्री ने कहा कि प्रदेश में अकुशल ड्राइवर के हाथों स्टीयरिंग दे दिया गया है और अब दिशाहीन होकर सरकार दुर्घटनाओं को निमंत्रण दे रही है।
मिशन रिपीट का राग अलापने वाली सरकार पहले जिस मिशन पर है उसे देख ले। ना तो विजन डॉक्यूमेंट लागू हुआ, ना जनता के हित में कोई निर्णय हुआ, बल्कि अकुशल हाथों में ऐसा स्टीयरिंग गया कि लगातार जनता पर बोझ डालने का काम हो रहा है। मीडिया से बातचीत के दौरान मुकेश ने कहा कि प्रदेश में लोन लेकर आर्थिक स्थिति को खराब करने का प्रयास हो रहा है। केंद्र व प्रदेश में डबल इंजन की बात करने वालों को आज सांप सूंघ गया है। क्यों ये नहीं बताया जा रहा है कि कौन सा आर्थिक पैकेज मिला है, कहाँ है 69 राष्ट्रीय राजमार्ग, कहाँ है एयरपोर्ट विस्तार का पैसा, धर्मशाला के केंद्रीय विश्वविद्यालय का पेच क्यों फंसा है। अन्य समाचार ब्रेक के बाद।
Shri Balaji multi speciality hospital Kangra, जहां आपको एक ही छत के नीचे मिले बेहतरीन चिकित्सा सुविधाएं। Cardiology, laparoscopic, general surgery, neurosurgery, orthopaedics, paediatric, radio diagnosis, urology, gastroenterology, ophthalmology, pathology, medicine, anaesthesia और डेंटल जैसी अत्याधुनिक और बेहतरीन चिकित्सा सुविधाएं। 24 घंटे इमरजेंसी सुविधा, 9 बेड के साथ critical care unit, cardiac monitor और डिफिब्रिलेटर्स, सेंट्रल ऑक्सीजन लाइन और वेंटिलेटर सुविधा। Himachal Pradesh के सबसे बड़े निजी स्वास्थ्य सेवा प्रदाताओं में से एक Shri Balaji multi speciality hospital Kangra. राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना के साथ सूचीबद्ध Shri Balaji multi speciality hospital Kangra. BPL परिवारों के लिए अस्पताल में कैशलेस भर्ती होने के साथ ही ECH की भी सुविधा। हमारा पता Shri Balaji multi speciality hospital, Balaji Vihar, Ujjain, Kangra. संपर्क करें 9218411108 पर। Shri Balaji multi speciality hospital Kangra.
पूर्व मंत्री एवं कांग्रेस के दिग्गज नेता कौल सिंह ठाकुर ने आरोप लगाया है कि प्रदेश सरकार भेदभाव की नीति पर काम कर रही है। यहां तक कि मंडी जिला से बीजेपी के चुने हुए विधायकों के साथ भी भेदभाव किया जा रहा है। ये आरोप उन्होंने आज पंडोह विश्राम गृह में आयोजित द्रंग विधानसभा क्षेत्र के इलाका बदार से चुनकर आए कांग्रेस समर्थित पंचायत प्रतिनिधियों के साथ बैठक के बाद पत्रकारों से अनौपचारिक बातचीत में लगाए। कौल सिंह ठाकुर ने कहा कि केंद्र सरकार ने CRF के तहत मंडी जिला के लिए 126 करोड़ की राशि दी थी। ये राशि पूरे जिला के लिए थी, लेकिन सीएम जयराम ठाकुर इसे सिर्फ सराज विधानसभा क्षेत्र में ही खर्च कर रहे हैं। उन्होंने आरोप लगाया कि पद्धर के फायर स्टेशन और कोर्ट को भी सराज ले जाया गया है। जिला के 10 में से 8 विधानसभा क्षेत्रों में कोई काम नहीं हो रहे हैं, जबकि सिर्फ सराज और धर्मपुर में ही काम करवाए जा रहे हैं।
ऊना में भवन एवं अन्य सनिर्माण कामगार कल्याण बोर्ड की ओर से 345 कामगारों को साइकिलें बांटी गई। इस आयोजन में कृषि मंत्री वीरेंद्र कंवर ने शिरकत की और साइकिलें भी बांटी। साइकिलें तो बंट गईं, लेकिन गुणवत्ता की ओर न तो श्रम विभाग ने ध्यान दिया और न ही भवन एवं अन्य सनिर्माण कामगार कल्याण बोर्ड ने। लिहाजा आयोजन के चंद मिनट बाद ही साइकिलों की घटिया क्वालिटी की शिकायतें आ गईं। हाल ये था कि कई साइकिलों के टायर फटे हुए थे तो कईयों की चेन टूटी हुई थी। कई साइकिलों में कोई ना कोई चीज टूटी फूटी थी। कुल मिलाकर कहा जाए तो साइकिल की हालत इस प्रकार से थी कि कार्यक्रम स्थल से लाभार्थियों को साइकिल सड़क तक पहुंचाना भी गले की फांस बन गया था। किसी भी साइकिल में हवा तक नहीं भरी गई थी। जब इस मामले को जिला श्रम अधिकारी PS Chambial के समक्ष उठाया गया तो पहले तो वो खुद साइकिलों को देखने पहुंचे और खुद ही उन्हें ठीक करते नजर आए। वहीं श्रम अधिकारी का कहना है कि साइकिलें भवन एवं अन्य सनिर्माण कामगार कल्याण बोर्ड द्वारा ही खरीदी गई और बोर्ड द्वारा विभाग को बांटने के लिए भेजी गई है। सिरमौर जिला के उपमंडल राजगढ़ के दून गांव के समीप वाहन दुर्घटना में एक व्यक्ति की मौत हो गई है। यह हादसा राजगढ़ दाहन मार्ग पर पेश आया। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम करवाकर परिजनों को सौंप दिया है। जानकारी के अनुसार राजगढ़ के वार्ड नंबर 5 निवासी अभिनंदन हाबी शनिवार देर रात दाहन मार्ग पर बने एक होटल में आयोजित पार्टी के बाद कार से घर लौट रहे थे। दून के समीप गाड़ी अनियंत्रित होकर करीब 150 मीटर नीचे पैरवी खड्ड में जा गिरी। इस दौरान अभिनंदन हाबी गंभीर रूप से घायल हो गए। वे कार से निकलकर साथ लगते खेतों तक पहुंच गए थे, मगर रात के समय कोई सहायता न मिलने से उनकी मौत हो गई। हिमाचल में कल से मौसम बिगड़ने की संभावना है। 22 फरवरी की रात से एक पश्चिमी विक्षोभ के पश्चिमी हिमालयी क्षेत्र को प्रभावित करने की संभावना है, जिससे मौसम खराब होगा। 24 से 26 फरवरी तक पश्चिमी विक्षोभ अधिक प्रभावशाली रहेगा। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला द्वारा जारी ताज़ा अपडेट के अनुसार 22 को लाहौल स्पीति, किन्नौर, चंबा और कुल्लू व मंडी के ऊंचाई वाले क्षेत्रों में बारिश और बर्फबारी की संभावना है। 23 फरवरी को लाहौल स्पीति, किन्नौर, चंबा, कुल्लू, मंडी, शिमला, सोलन व सिरमौर में कुछ क्षेत्रों में बारिश और बर्फबारी का अनुमान है। 24 से 26 फरवरी तक पूरी हिमाचल में मौसम खराब रहेगा। बारिश, बर्फबारी और आंधी तूफान की संभावना है। 27 को मैदानी इलाकों में मौसम साफ रहेगा। इसी के साथ ये radio bulletin यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद।